किसान भाईयों नमस्कार मैं आपका अपना एग्रोग गुरू आप लोगों के लिए कुछ नए-ने वीडियो और कुछ नई जानगारिया जैविक है तो मुम्किन है और जैविक के बढ़ावा देने के लिए कि रसायन से बहुत जो हानिया हो रही है जो छती पहुँच रही ह सरीर में मांसिक रूप से और हमारे समाज में जो वो जहर घुल रहा है उस जहर को कैसे खतम करना है उस रसायन से में कैसे मुक्ति पानी है उसका एक संजीता जो हमारे किसान भाई होते हैं उनसे बहतर कोई चीज़े नहीं जानता है और उसमें जो जागरू किसान होते हैं वो सबसे अच्छा उधान पेस कर सकते हैं ऐसे किसानों के लिए जो इसके खतरे को अच्छे से भापते हैं जानते हैं और समझते हैं कि रसान कितनी शती उनको दे सकता है। सबसे पहले हमारे बीच में जो हमारे किसान भाई हैं उनकों आज अगर हम बात करें तो किसी पहचान के आउशकता नहीं है क्योंकि हमारे जिले की एक शान के रूप में उभर रहे हैं और हम कामना करते हैं सरकार से भी कि उन्हें अच्छे से प्रोस्कृत किया जाए क्योंकि अगले किसान को प्रोशाहन दे सकते हैं नहीं नहीं टेकनीक बता सकते हैं ताकि वह आत्म निर्भर की दिशा में बढ़ सके और हमारे प्रधान मंतरी जी का सपना साकुषल बढ़ाया जा सके उसके लिए मैं बहुत-बहुत धनिवाद करना चाहूंगा नाम आपका क्या है सर कि गया परसांद मौर्या जी गाओं मुहम्मध पूर ये विश्वां पतेपूर पोस्ट विश्वन पूर और फतेपूर आपकी कहानी हम लोगों ने कई बार यूट्यूब पर देखी है चैनल पर भी देखी है तुससे प्रोशाहन मिलता था कि हम लोग आप से मिल सकें और आपके साथ जैविक खेती के लिए बढ़ावा देने की बातचीत कर सकें जैविक खेती की तरफ आपका रुज्वान कैसे आया करना चाहिए यानि एक यूट्यूब प्रेंडणा की तरीके से लोगों के बीच में आकर के काम भी कर सकता है यह और मैं भी चाहूंगा कि टीवी छोड़कर लोग यूट्यूब की तरफ आएं भी ताकि जानकारी से वरी चीज़ें देखें और वह नहीमें तिखा जा रहा है बलकि जांकारी वली चीज़ें धे शरी फिर करते थे तब आपको सारीरिक दिक्टे वगएरा कुछ हुआ करती थी पहले हैं और उससे आप यह बहुत जानते हैं कि हमारे जो सारी में दिक्टे जिसे आप कैंसर की लड़ाई जीत करके आए हैं ऐसे बहुत सारे किसान भाई हैं जो नहीं जीत सके और वह आज दुनिया में करें नहीं हैं ऐसे लोगों के लिए पिडिना सुरोत हैं और अच्छी पिडिना के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं जैसे आपने पिछले साल काला गहूंभी किया था इस बार काला धान भी कर रहे हैं अभी हम लोग वहां भी चलेंगे यहां ड्रेगन फूट की खेती भी कर रहे हैं बगल में पपीता भी लगा रखे हैं घुईया भी लगा रखे हैं और आपने सहजन भी लगाया हुआ है बैगन भी लगाते हैं मिर्श भी लगाते हैं यानि आप पूरा मल्टीबल क्रॉपिंग कर रहे हैं जिससे आपको आर्थी की मदद मिलती है और एक जिले में एक अच्छा नाम और पहचान भी आप कायम कर रहे हैं हम लों का गर्व है कि आप हमारे जिले से भी आते हैं हमारे बीच में चुटे भाई भी है उनको भी बुलाना च तो जान बंद नहीं जैसे आप पहले रसायन के स्प्रेय करते थे और आज आप जयाविक का इस प्रेय कर रहे हैं तो दोनों में अंतर क्या रहा है इसके विसे में आप जानकारी देना चाहेंगी किसान भाईयों को अंतर बखुत बड़ा है जैसे ऐसे कि उसमों जानले और तो उसमें हमारे आपके दवाब किया उसमें इस नहीं घुझा नहीं है खुश्बू आती है किसी परकार कोई बद्बू या केमिकल का नहीं है हम लोबिया में छोड़े थे तो उसमें खुश्बू आपकी दवा का कम से एक महिना तक मासरमा बूं दिया था जे और उसकी परकार की को कस लाउंगी खुश्बू आ रहे थी और आपने देखा था गु तक उसकी खुश्बू थी तो यह जो परिणाम है यह काफी सुखदायक होते हैं और जो खिसानों के लिए जो जहर की जो मुक्ती चाहिए हमें क्योंकि जैवी की तरफ बढ़ना होगा वरना हमारा खेत हमारा समाज बहुत जरीला बहुत दूशित जी आप भी देखना है कि जब खेत पे डालते हैं उसको तोड़ कर लाके घर में बना के खाते हैं जिससे दिक्टे आती हैं अना यह जो ड्रेगन फूट की खेती जो आप कर रहे हैं हम आप चाहेंगे कि ड्रेगन फूट की खेती किस तरीके से इनको पेना का सबब मिला और आज जो लाब हो रहा है उसको और किसानों के साथ कैसे खाजा करना चाहेंगे और क्या-क्या चीजे हमें और सुनने को मिल लए हैं उसके विसरे में भी हम जानकारी देंगे जैसे हम लोग की बाचीत हुई थी कि आप जिले में इसको पड़े पैमाने पर बढ़ाना चाह रहे हैं और किसानों को हम लोग जोड़ना चाह रहे हैं कि इससे वो आयके अच्छे सुरूत पा सके तो क्या आप इनके पौधे और नरसरी के द्वारा अनि लोगों को पौध पहुचाने की करपा करेंगे हाज हमारा प्लान चल रहा है कि अधी मिक्की की तैयार करा रहे हैं कि कटिन से पौधा तैयार किया जाएगा जो हम तो चाहते हैं कि बविश्य और समय को देखते हुए ये क्रॉप ज्यादा अच्छी मैसुस हो रही है ये सभी किसानों को करना पानी का खर्चा कम है खाद दवा का खर्चा बहुत कम है इसलिए इसमें प्रॉफिट जादा अच्छा है तो आप यह कटिंग होंगी और नए पौदे होंगे ये कब से किसान भाईयों के लिए लेबल होना सुरू हो जाएंगे ये अक्टूबर लास्ट से तो हम चाहेंग पौदे भी मिलेंगे और जैवी खेती की वो सारे साजो समान भी देंगे जो आपको अच्छे फल की प्राप्ति होगी ऐसे चमकदार बढ़ियां से फल जो आप अच्छी आमदनी का सुरूत भी होंगे और अगर हम कहें इसके साथ आप कई खेती और भी कर लेते हैं जैसे फुल गोवी परतागोवी धन्या भारा इसकी जा आप आप देखाना चाहँगा ये पपीता भी आप देख सकते हैं इक अच्छा पपीता लगा हुआ है और कई लाइनों में लगा हुआ है यानि यहां पर आप अगर आप आते हैं तो ट्रेनिंग के साथ साथ वो सारी चीजे पाएंगे जो एक उभरते किसान के लिए आवश्यक हैं और जैसे आप देखते हैं मार्केट में रसाइन के पेक्षा जैविक फनों की डिवाइन जादा है और उसे रेड भी अच्छा मिलत हैं जो समझते हैं करने से कि हां कर रहे हैं तो इसको ले रहे हैं देखे उसका सर्टिफिकेट हम देते हैं क्योंकि हमारे पास सर्टिफिकेट हैं हम जहां भी आप जाएंगे क्योंकि आप हमारा पोड़ेट भी यूज कर रहे हैं तो हम इसको खोल के कह सकते हैं कि आप प्रेज़ करें तो आगे हम लोगों की वीडियो पूरा देखते रहे क्योंकि अब अगली जो कड़ी आएगी उसमें वह धान के खेत की होगी जिसमें अब काले धान की जानकारी प्राथ करेंगे अब यह करते हैं ताकि यह सारी जानकारी किसान भाइयों को मिलती रहे जैसा क किसान बहुत कम देखने को मिलते हैं वरना मैक्सिम लोग खेती को छोड़ करके वह चोटा मोटा व्यापार चोटी मोटी नोखरी करना पसंद कर रहे हैं आज की डेट में क्योंकि लागत ही इतनी बढ़ चुकी है अभी जैसे आप से बात हुई थी काले धान के विसमें ले चावल के बारे में देखा यूट्यूब पर जानकारी उससे हां से कि इसमें जाए विशीर और मोटा को कम करने के बुरह हैं कुछी में आइजान और काफी मात्रा में है फाइबर यानि सूच पोशकता तो की मात्रा जो सरीर को चाहिए वो ज्यादा है हाँ जो कंसर वालों के लिए फाइजेमन है इसलिए हमने सोच कर इसको लगाया कि इससे लगाना सी है और इसका जब हम जैविक पर कैसे करेंगे तो लोगों को इसको बढ़ावा देंगे बढ़िये यह अच्छी काहार जीविक चीजे नहीं है जो होनी चाहिए क्योंकि जैविक चीजों को खा करके आज कोई वी वेक्ति अगर देखा जाय तो जीवन यापन नहीं कर रहा है यानि उसका खाना सिफ चारे के समान है भूजन के समान नहीं रह गया है इस आपकी पहल के लिए आपका बहुत-बहुत धनिवाद करना चाहेंगे और जब हम लोग आपके पास आया थे तो देख रहे थे धान में थोड़ी सी दिखते भी आ गई थी कुछ पीला पढ़ने कि हम नहीं किया इसलिए हमारे पात परोस्ते धान से जो है सकते अलग लाइट में था लेकिन ये मेड कर दो परने से कुछ करा रिखका चेंज हुआ है तो जब निश्रा करार पे है धान हमारा क्योंकि हमने कोई कोई दिखावत एक तरफ से करके बात करें तो कोई दिखाव होगया पर इसपे नहीं की व्यविश्रायों जानकारी देना चाहेंगे कुछ बाली खेत में निकलने लगी और किस तरीके से ये ध्र होता है इसको भी देख सकें यह धान, यह नमक नहीं है यह दो इसमारे बिंसमान निकल कर के आता और जैसे हमारे पॉस्टिक आहर की मातरा ज्यादा होती है तो इन चीजों को ले करके प्रेरीत होई और आगे से सभी प्रकार के जो काले धान है या काला गेहुं है इसके बीज हम लोगों को मुहिया करा जाएंगे और जैवी खेती के लिए सभी प्रकार के जो पोशक तत्यों से सम्मंदित जो भी प्रोड़क्ट है या कीट नाशी है तो हम लोग उसको मुहिया कराएंगे और एक टीमवर की तरीके से जैसा काम हम लोग करते हैं उस टीमवर की तरीके से सभी लोग मिल करके काम करेंगे और एक दूसरे का हाथ बटाएंगे इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और मैं भी चाहूंगा कि जैविक है तो मुमकीन है और इस जैविक मुहिम में आप भी हमारा हिस्सा बने बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार